हम सभी जानते हैं कि वृक्ष और जल न केवल मनुष्यों के लिए बल्कि हर किसी के लिए, पूरे पर्यावरण के लिए बेहद आवश्यक होता है। और ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि वृक्षों से हमें मिलती है प्राणदायक ऑक्सीजन और जल से जीवनदायक पानी, जिसको हम पीते हैं और जीवन में जी सकते हैं। इसके अलावा भी जो वृक्ष हैं उनसे हमें बहुत सारी चीज़ें प्राप्त होती हैं। बात करें औषधि की, बात करें फल की या फूल की, ये सभी चीज़ें हैं जो हमें वृक्षों से प्राप्त होती हैं। इसके अलावा कृषि करने के लिए जो जल होता है वो भी हमें नदियों से ही प्राप्त होता है। इसीलिए वृक्ष और जल के संरक्षण की बेहद आवश्यकता है। ऐसा ही संरक्षण देखने को मिल रहा है Uttar Pradesh राज्य में स्थित कासगंज जिले में, जहां पर भागीरथी वन और गंगा वन के रूप में ये निर्माण कार्य न केवल चल रहा है बल्कि यहाँ पर बहुत सारी भारी तादाद में वृक्षों को रोपा गया है और पर्यावरण को सुरक्षित करने के लिए अपना एक महत्वपूर्ण कदम भी उठाया गया है। जीवन का आधार वृक्ष हैं, धरती का श्रृंगार वृक्ष हैं, प्राणवायु दे रहे हम सभी को, ऐसे परम उदार वृक्ष हैं। वृक्ष मानव और अन्य जीवों के अस्तित्व के लिए पृथ्वी को उनके अनुकूल बनाते हैं। वे हमें सांस लेने के लिए हवा, खाने के लिए भोजन और रहने के लिए आश्रय भी प्रदान करते हैं। वे हमें जीवित रखने और हमें एक आरामदायक जीवन प्रदान करने में अपनी एक प्रमुख भूमिका निभाते हैं। ऑक्सीजन देने के अलावा ये वृक्ष पर्यावरण से विभिन्न हानिकारक गैसों को भी अवशोषित करते हैं, जिससे ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव पृथ्वी पर कम होता है।
किसी भी सोसाइटी के लिए मेरा मानना यह है कि एनवायरनमेंट अगर जहाँ पर हम रहते हैं और उसकी सराउंडिंग्स अगर जितनी अच्छी होगी, निश्चित रूप से वो सोसाइटी उतनी ही अपने को कंफर्टेबल और एक अच्छा एनवायरनमेंट महसूस करेगी। आज सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम समाज के सामने जहाँ पर मैं देख रहा हूँ, वो पर्यावरण जो पॉल्यूटेड एनवायरनमेंट पॉल्यूशन को लेकर के है। और ये समस्या कोई पर्टिकुलर ऐसा नहीं है, ये किसी नेचर नेचर ने हमें सारे संसाधन दिए और नेचर ने जो चाहे तो वो वाटर हो, चाहे एयर हो, चाहे आपके दूसरे फॉरेस्ट रिसोर्सेज हों। आज इंडिया की पोजीशन ये है कि टोटल एरिया का मेरा मानना ये है कि पूरे कंट्री में या जहां हम और आप रहते हैं वहां 32.4 परसेंट एरिया फॉरेस्ट कवर होना चाहिए, जिसमें हमारे पास केवल 12.4 परसेंट एरिया आज फॉरेस्ट कवर है।
और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि जो आज क्लाइमेट चेंजेस को लेकर हम और आप जो पर्यावरण प्रदूषण को लेकर के डिस्कस करते हैं सारी प्रॉब्लम्स को, आज जो हमारे सामने संकट है, इसके लिए हमें फॉरेस्टेशन को बहुत बढ़ावा देना होगा। आज हम देखते हैं कि आज से 40 वर्ष बैक में हम जाएँ तो जिन स्थानों पर हम रहते थे, चाहे तो सड़कों के किनारे, चाहे रिवर्स के किनारे, चाहे ग्रामीण क्षेत्रों में, बहुत सारे फॉरेस्ट थे, बहुत सारे हरे भरे वन थे, जंगल थे और वो डिफरेंट टाइप के पेड़ पौधे थे। और उनके द्वारा हमें केवल फल फूल नहीं, हरियाली तो थी, लेकिन उस समय की जो क्लाइमेटिक कंडीशंस थी आज बिल्कुल डिफर हैं। और उसका कारण ये है कि हमने बिना सोचे समझे जो भी हमारे संसाधन थे हमने उनको दुरुपयोग किया या मिस यूटिलाइजेशन। किसी भी राष्ट्र के संसाधन, अगर हम उन संसाधनों का भविष्य में आने वाली आवश्यकताओं को ध्यान में रख कर के उपयोग करेंगे तो वो राष्ट्र हमेशा समृद्ध रहेगा। और अगर हम बिना सोचे समझे उनका दुरुपयोग कर देंगे एक बार, तो निश्चित रूप से वो आने वाली पीढ़ी के लिए बहुत कष्टकारक होगा।
और इसीलिए ये अत्यंत आवश्यक हो जाता है कि वृक्षों को काटने के बजाय इन्हें बचाने और नए वनों के निर्माण पर ध्यान दिया जाए। और ऐसा ही महत्वपूर्ण कार्य किया जा रहा है उत्तर प्रदेश राज्य के कासगंज जिले में, जहाँ अपने आप में एक बेहद अनूठे वन का निर्माण किया जा रहा है।
कासगंज जनपद एटा जनपद का ही एक हिस्सा है और 2008 में यहाँ फॉरेस्ट का डिवीज़न बन गया और ये गंगा नदी के किनारे पर स्थित है। और जल संसाधन, नदी विकास एवं गंगा संरक्षण कार्यक्रम जो केंद्र सरकार मंत्रालय है, उसके अंतर्गत जो कार्यक्रम नमामि गंगे चल रहा है, उसके अंतर्गत इस ज़िले को भी लिया गया है। और इसी तरह से उत्तर प्रदेश के जो है गंगा नदी के किनारे या उसके मेन ट्राइब्यूटरीज जो है के आसपास के जो ज़िले हैं, उसमें कुल तेईस जनपद जो है जो उत्तर प्रदेश के हैं, उसमें ये योजना जो है चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत मूल उद्देश्य ये है कि गंगा नदी के किनारे एक जो है वृक्षारोपण का एक अच्छी खासी पट्टी तैयार हो, जिससे जो है मृदा क्षरण और पर्यावरण <clears throat> शुद्ध रहे और गंगा नदी में जो भी इरोजन के थ्रू मिट्टी जाती है वो सब जो है कम से कम जाए और गंगा का जल जो है स्वच्छ और निर्मल रहे।
कासगंज के इस मानव सृजित वन की स्थापना का कार्य वृक्षारोपण महाकुंभ के नाम से 9 अगस्त 2019 को उत्तर प्रदेश की राज्यपाल महोदया श्रीमती आनंदीबेन पटेल के द्वारा किया गया, जिसको गंगा वन का नाम दिया गया।
9 अगस्त भारत छोड़ो आंदोलन के दिन महामहिम राज्यपाल महोदय के द्वारा वहाँ पहला पौधा रोपित किया गया। माननीय प्रभारी मंत्री, सांसद जी, विधायकगण, सारे अधिकारी, स्कूली बच्चे, जनपद में एक उत्सव का माहौल था। उस दिन साढ़े बासठ हेक्टेयर में <clears throat> एक लाख एक हज़ार पौधों का रोपण हुआ। जमीन सौ हेक्टेयर की थी, जिसमें हम लोगों ने लगभग अड़तीस हेक्टेयर पर गंगा, गंगा डाइवर्सिटी पार्क का प्रोजेक्ट नमामि गंगे को भेजा गया है। इस कार्यक्रम में नमामि गंगे के डीजी डायरेक्टर जनरल भी उपस्थित आए थे और एक जो जनपद में पर्यावरण को लेकर के एक उदासीनता का भाव था, वो एक एकाएक जनमानस जन आंदोलन बन गया। हम लोगों ने उस साल लगभग 18 लाख पेड़ रोपित रोपित किए और आपको देख करके आश्चर्य होगा जब आपकी टीम भी घूम रही है कि जो पेड़ हम लोगों ने लगाए, पेड़ लगाना महत्वपूर्ण नहीं है, पेड़ों को बचाना, उनको ज़िंदगी देना, उनका पालन पोषण करना, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपने देखा होगा गंगावन जिस भौगोलिक स्थिति में बना हुआ है, वहाँ बड़ी आसानी से लोग उस हमारे जंगल को नुकसान पहुँचा सकते थे। वहाँ हम लोगों ने वा, वाचर रखे, खूब ढेर सारी बोरिंग्स की व्यवस्था की ताकि पानी की कमी ना पड़े। वहाँ हमने नर्सरी बनाई ताकि अगर कोई पौधा मरता है तो पौधा रिप्लेस किया जाए।
गंगावन में इसी दिन एक लाख एक हजार पौधे लगाए गए, जो अपने आप में एक विश्व रिकॉर्ड भी है। गंगावन के निर्माण का मुख्य कारण है पर्यावरण में संतुलन बनाए रखना। लगभग बासठ हेक्टेयर जमीन गंगा नदी के किनारे यूँ ही व्यर्थ पड़ी थी, जिसको हरा भरा बनाने और भूमि के गंगा में कटाव को रोकने से बचाने के लिए इस विशेष वन का निर्माण किया गया। इस वन को दो प्रमुख भागों में विभाजित किया गया है, जिनके नाम हैं गंगा वन और भागीरथी वन।
मैं इस समय गंगा वन में खड़ा हुआ हूँ। गंगा वन जो है बासठ पॉइंट पाँच हेक्टर क्षेत्र में जो है हमारा वन क्षेत्र है, जो हमने 2019 में रोपित किया था। इसमें विभिन्न वाटिकाएँ से सुसज्जित है ये, जिसमें नक्षत्र वाटिका, औषधि वाटिका, नवग्रह वाटिका, ये वाटिकाएँ जो हमारे यहाँ हैं। और इसमें हमारे द्वारा जो है औषधि पौधे भी लगाए गए हैं, शेडी प्लांट भी लगाए गए हैं और इसके अलावा जो है बहुत से प्लांट जो है टिम्बर प्लांट भी हैं। इन सब का रोपण किया गया है, पौधे अच्छे चल रहे हैं, पौधों का रखरखाव किया जा रहा है। समय समय पर इनका जो है बीच बीच में जो है इन पर बहुत ध्यान दिया जाता है।
गंगा वन में चार प्रमुख योजनाएँ, सामाजिक वानिकी, कैंपा, वन जमा और नमामि गंगे के अंतर्गत वृक्षारोपण का कार्य किया जा रहा है। यहाँ न केवल वृक्षारोपण का कार्य किया जा रहा है, बल्कि इनके पूर्व रखरखाव का भी कार्य उचित रूप से किया जा रहा है।
इस क्षेत्र में जो है नीलगांव का बाहुल क्षेत्र है जी, बाकी जो है जंगली गाय वगैरह का भी क्षेत्र है, इससे बचाना बड़ा मुश्किल होता है। यहाँ पे दिन रात हमारे चौकीदार रहते हैं, नहीं तो ये रात में जो है नील गाय का झुंड या उसका क्या कहते हैं जंगली गाँव का झुंड घुस जाता है। ऊपर से इसमें खरगोश भी नीचे से कुतरते हैं, खरगोश खरगोश भी हैं हमारे यहाँ, बड़े बड़े चूहे भी हैं, वो भी नीचे से इसे कुतर के ख़त्म करते हैं। तो इसलिए समय समय पर जो है इसमें दवाएं भी डाली जाती हैं और इसकी सुरक्षा में दिन रात जो है लगना पड़ता है, तभी ये वृक्षारोपण जो है इतना सफल हो पाया है।
इन वनों के निर्माण से न केवल पर्यावरण का संरक्षण हो रहा है, अपितु अनेकों वन्य जीवों को भी आश्रय प्रदान हो रहा है।
हमारी इस जंगल की वजह से वाइल्ड लाइफ भी बढ़ गई है। यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे जो है चीतल और पांडा भी पाए जाते हैं यहाँ पर, और इसके अलावा जो है यहाँ पे लोमड़ी और सियार भी दिखाई देते हैं। वाइल्ड लाइफ इस जंगल होने की वजह से वाइल्ड लाइफ जो है भी बढ़ गई है। काफ़ी घना जंगल है हमारा, हम इसका दिन रात जो है इसकी सुरक्षा में हमारे कर्मी और हम लोग लगे रहते हैं।
इस वन में अनेकों अलग-अलग प्रकार की वाटिकाएं बनी हुई हैं, जैसे कि औषधीय वाटिका, नक्षत्र वाटिका और सहजन वाटिका आदि।
ये गंगा उपवन है हमारा। इसमें सहजन उपवन में हमारे ग्यारह हज़ार सहजन का वो रोपण किया गया है। इसमें हमने श्रमिकों द्वारा बार सिंचाई करा करके, निराई करा करके इसको तैयार किया है और ये हमारा यहाँ पर दो हज़ार उन्नीस से हमने इसको लगाया है इसको।
इस वन में अनेकों प्रकार के औषधीय पौधे भी लगे हैं, जैसे कि आंवला, अश्वगंधा, नीम, बालम खीरा आदि, जो औषधीय गुणों से परिपूर्ण हैं और किसी रोग को दूर करने में भी कारगर हैं।
इसमें जो है कंजी है औषधि प्लांट में, बेल है, नीम है, जामुन है, आम है, सहजन है और विभिन्न प्रजातियां हैं। इसका उद्देश्य ये है कि चार पाँच सालों के अंदर हमें इसके छाल, पत्ता और तना इसका जो है सभी बहुउपयोगी है और दवाओं में काम आता है आयुर्वेद में, और आसानी से गांव वालों को या हम लोगों को यहाँ से प्राप्त किया जा सकता है, जो कि अब ढूंढने से मिलता नहीं है। हमारा उद्देश्य ये है लोगों को जो है मतलब मेडिसिनल प्लांट जो है से जितनी भी जो निकलती हैं दवाएं, वो जो है बनाने का उद्देश्य ये है कि हर आदमी आसपास के ग्रामीण या जो भी है वो इससे प्राप्त करेगा और उससे दवाएं बनाकर विभिन्न रोगों को दूर किया जा सकेगा। और इसके अलावा हमारा अगली रणनीति जो है वो त्रिफला वृक्षारोपण की है, जिसमें हर बहड़ा आंवला जो है हम उगाना चाह रहे हैं, उसकी वाटिका हम तैयार कर रहे हैं।
गंगा वन में बनी हुई नक्षत्र वाटिका अपने आप में बेहद खास है, क्योंकि हमारे शास्त्रों के अनुसार 27 नक्षत्रों का वर्णन किया गया है और इस नक्षत्र वाटिका में उन्हीं नक्षत्रों के अनुसार वृक्ष रोपे गए हैं।
ये हमारी ये नक्षत्र वाटिका है। शास्त्रों के आधार पर हमारे सत्ताईस नक्षत्र होते हैं, तो सत्ताईस नक्षत्रों के में प्रत्येक नक्षत्र के हिसाब से पौधों का रोपण किया गया इसमें। जैसे हमारा ये कुचला है, आंवला है, आपका जामुन है, खैर है, बांस है, इससे आठ प्रजातियों का सत्ताईस प्रजाति इस तरह से हमने यहाँ पर रोपित की गई हैं, जो कि सही चल रही हैं।
पंचवटी भी है। पंचवटी में पूरब की तरफ पीपल लगाते हैं, पश्चिम की तरफ बरगद लगाते हैं, उत्तर की तरफ बेल लगाते हैं और दक्षिण में आंवला लगाते हैं। ईशान कोण में अशोक जो है लगाया लगाया जाता है। और पंचवटी एक हमारे जो है पौराणिक उसमें जो है बहुत महत्व का जो है वाटिका होती है। तो इस तरह से आपने यहाँ पे देखा कि जो है सभी तरह की वाटिकाएं हैं। आपकी नक्षत्र वाटिका है, नवग्रह वाटिका है, पंचवटी है और मेडिसिनल प्लांट्स की जो है औषधीय वाटिका है। औषधीय पौधों में से एक जो बहुत महत्वपूर्ण है सहजन, उसकी अलग से एक वाटिका जो है सहजन वाटिका बनी हुई है। आंवला का भी यहाँ वृक्षारोपण बहुत अधिक किया गया है और कुल बासठ हेक्टेयर में हम लोगों ने कोशिश किया है कि अधिक से अधिक प्रजातियों का समावेश हो और हुआ भी है।
इसी प्रकार यहाँ पर बनी नवग्रह वाटिका भी आधारित है नौ प्रमुख ग्रहों पर ही।
जो सूर्य के नौ ग्रह हैं, उनके हर ग्रहों के क्रम में एक वृक्ष जो शास्त्रों में निर्धारित है, उसका रोपण किया गया है। किस ग्रह का कौन सा वृक्ष है, वो इस बोर्ड में जो है सब लिखा हुआ है। और इन नवग्रह वाटिका के वृक्षारोपण का बहुत ही महत्व होता है। हमारी पृथ्वी जो सूर्य के ग्रह हैं, इनसे प्रभावित होती है। उन ग्रहों का इस पृथ्वी पर बहुत असर होता है और उनके सम्मान में, उनके जो है रेस्पेक्ट में ये जो है नौ वृक्ष लगाए जाते हैं, जिससे जो है उनका जो है प्रभाव अच्छा प्रभाव इस पृथ्वी पर पड़े।
गंगा वन और भागीरथ वन दोनों ही प्रकृति के लिए एक वरदान की तरह हैं।
ये हमारा भगीरथी वन है। वर्ष 2020 में यहाँ पर दो दो सौ अट्ठानवे हेक्टेयर भूमि में तीन लाख इक्यावन हज़ार दो सौ पचास पौधे रोपित किए गए विभिन्न प्रजातियों के। और हम लोग जो है इसको बहुत मेहनत कर रहे हैं कि हमारे सारे पौधे ज़िंदा रहें। इन पौधों को ज़िंदा करके हम लोग नदी के किनारे इस तरह की जो है एक बहुत बड़ा वनावरण तैयार करके प्रदेश में एक जो है कीर्तिमान स्थापित करेंगे, जो गंगा की नदी के किनारे जो है वृक्ष लगाने का कार्यक्रम नमामि गंगे में चल रहा है, वो एक उदाहरण होगा अन्य ज़िले के लिए भी, जिससे जो है नदी के किनारे खूब अच्छी खासी जो है एरिया में वनावरण तैयार हो जाए। और इस वनावरण के तैयार होने से हमारे जो है जो इकोलॉजिकल सिस्टम है उसको मजबूती मिलेगी, ऑक्सीजन जो साइकिल है उसको हम जो है बहुत अच्छा मजबूत कर पाएंगे।
भविष्य में पर्यावरण संरक्षण के साथ-साथ इस स्थान पर पर्यटन के क्षेत्र को बढ़ावा देने में भी सफल होंगे।
ये जो गंगा का जो है तटीय किनारा है, जो एक वीरान सा जो है वनस्पतिहीन लगता था, वो आज जो है हरा भरा और एकदम जंगल जैसा जो है दृश्य हो गया है। इस ज़िले में <clears throat> पर्यटन के एक सेंटर सोरो है, जहाँ काफ़ी पौराणिक जो है स्थान है। वहाँ पे इसको सोरों को दर्शन करने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं, प्रदेश के, देश के। और हम लोगों का प्रयास है कि उस जो है पर्यटक स्थल को अपने वनों से जोड़ें, जिससे जो है जो भी पर्यटक यहाँ आएँ वो जो है यहाँ भी आएँ, हमारे वनों में आएँ। और वन का हम निरंतर जब विकास करते जाएंगे, यहाँ की जो है जो <clears throat> इकोलॉजी है, जो हैबिटाट है, वो जैसे जैसे चेंज होता जाएगा उसी के अनुरूप जो है यहाँ पे वन्य जीवों का भी आगमन शुरू हो जाएगा। और जब वन्य जीव हमारे यहाँ पे इन वनों में आ जाएंगे तो ये जो है दर्शकों के लिए जो है बहुत ही अच्छा जो है वो बहुत ही अच्छा स्थान बनेगा। लोग सोरों आएंगे, ये यहाँ जंगल देखने आएंगे, यहाँ वन्य जीव प्राणी उपलब्ध रहेंगे, उनको देखने आएंगे। तो ये एक बहुत अच्छा पर्यटन का जो है यहाँ विकास की संभावना है, वो हम लोगों का प्रयास है जो है।
इस वन का रख रखाव यहाँ के आसपास के रहने वाले ग्रामीण ही करते हैं, जिससे वनों के संरक्षण के साथ साथ ग्रामीणों को रोजगार के अवसर भी प्राप्त होते हैं और यहाँ पर पर्यटकों के आने की संभावनाएं भी बढ़ रही हैं।
गांव वालों से हम लोगों ने ज़मीन खाली कराई, वो कभी भी उसको नुकसान पहुंचा सकते हैं। फिर हम लोगों ने ग्राम गंगा ग्राम गंगा समिति बनाई कि जो भविष्य में इससे जो लाभ होगा, क्योंकि उसमें फलदार वृक्ष भी हैं, औषधीय वृक्ष भी हैं, इमारती लकड़ी भी हैं, उसका एक भाग गांव के विकास में खर्च हो। गांव वालों ने भी सहयोग किया, आप तो वो उस पूरे वन की देखरेख भी गांव वाले ही करते हैं। तो एक जो पब्लिक को इंक्लूसिव करके, जनता को इंक्लूसिव करके जो विकास का मॉडल है, क्योंकि सर्वाइवल तभी कर पाएगा जब जन, जनता महसूस करेगी कि मेरी चीज़ है। सरकारी सिस्टम से तो हम लोग केवल उसको एक बार रोपित कर सकते हैं, बट उसका जो लॉन्ग टर्म रख रखाव है वो जब तक ग्रामीण शामिल नहीं होंगे तो मेरा अपना मानना है कि वो सफल नहीं होगा। और माननीय मुख्यमंत्री जी का भी यही निर्देश है कि जनता को जरूर सहभागी बनाया जाए, जो भी विकास कार्यक्रम हो, जनता को ये लगे कि ये मेरा अपना कार्यक्रम है और इस ये हमारे लिए हो रहा है, तो मुझे लगता है कि चीज़ों का ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। और यही गंगावन में हुआ है। पिछले वर्ष फिर हम लोग बैठे कि अब क्या किया जाए, एक तो गंगावन हम लोगों ने बना डाला, फिर एक गांव है दतलाना, वहाँ हम लोगों ने लगभग सवा तीन सौ हेक्टेयर भूमि खाली कराई और पिछले पाँच जुलाई को वहाँ तीन लाख इक्यावन हज़ार पौधों का रोपण किया गया। एक बृहद कार्यक्रम हुआ और उस समय मैं और कप्तान दोनों कोविड से पीड़ित हो गए थे, फिर भी एक जनांदोलन के रूप में पूरा कार्यक्रम हुआ और आप देख रहे होंगे वो और भी साइंटिफिक तरीके से उसका बनाया गया। और आने वाले समय में <clears throat> जो इस साल का प्लान है कि गंगा वन और भागीरथी वन के बीच में एक हम लोग ग्रीन कॉरिडोर बनाएं और इस साल 700 हेक्टेयर भूमि हम लोगों ने खाली कराई है, क्योंकि गंगा के किनारे हमारी काफ़ी ग्राम समाज की ज़मीनें थीं जिनको लोगों ने अवैध कब्जा कर रखा था, जिनको हम लोगों ने मुक्त कराया। और मुक्त कराने में ना कहीं किसी पुलिस बल की आवश्यकता पड़ी, केवल और केवल जनता को कन्विंस करके, और जो हमारा गंगा मॉडल की सफलता थी, गंगावन की सफलता थी, उससे जनता आह्लादित हुई कि ये केवल ज़मीन हमसे खाली करा करके पट्टे करने के लिए या कुछ और कार्य के लिए नहीं ले रहे हैं, प्रशासन का कोई इल मोटिव नहीं है। तो अब की गंगा कॉरिडोर बनाए, हम लोग गंगा कॉरिडोर बना रहे हैं, ग्रीन कॉरिडोर बना रहे हैं। और मुझे मेरा अपना व्यक्तिगत मानना है कि जब ऑक्सीजन की ज़रूरत अभी कोविड काल पे हम सबने महसूस की होगी, आप लोगों में से भी देखा होगा कि कितनी क्राइसिस थी, और जब हमारा पर्यावरण संतुलित होगा तो मुझे मेरा अपना व्यक्तिगत मानना है कि मानसून आएगा, मानसून आएगा तो बरसात होगी, बरसात होगी तो जो हमारा चक्र है, जो मतलब मानसून जो पूरा उसका एटमॉस्फेयर का चक्र है, जो पॉजिटिविटी होनी चाहिए वो फिर से लौटेगी। और हम लोग जो भारत एक सोने की चिड़िया कहलाती थी, वो उस दिशा में हमारी समृद्धि, हमारी सुख, हमारी शांति जो कहीं ना कहीं मतलब आप किसी भी पेड़ के नीचे बैठ जाइए तो आपको पॉजिटिव एनर्जी आती है, वो फिर से लौटेगी।
वृक्ष हमारे पर्यावरण को जीवनदायक बनाए रखने में बेहद सहायक हैं और इसीलिए वृक्षारोपण बेहद आवश्यक है।
यह भागीरथी बहती है पुराणों में वर्णित सोरों सूकर क्षेत्र के पावन तट पर। सोरों सूकर क्षेत्र पौराणिक तीर्थ है, जहाँ भगवान विष्णु ने पृथ्वी को स्थापित करने के लिए वराह का अवतार लेकर हिरण्याक्ष दैत्य का वध किया था। यह वही भूभाग है जो जल से सबसे पहले ऊपर आया था और इसीलिए सूकर क्षेत्र कहा गया, ऊखल क्षेत्र कहा गया और भगवान श्री वराह ने स्वयं इसी स्थान पर मोक्ष प्राप्त किया। गंगा की इसी पावन धरती पर स्थापित किए गए यह वन निश्चित रूप से इस धरा के सौंदर्य को बढ़ाएँगे। हमारे शास्त्र कहते हैं कि जो एक वृक्ष लगाता है वह एक पुत्र को जन्म देता है। और शास्त्र यह भी कहते हैं कि जो बट पीपल जैसे ऑक्सीजन देने वाले वृक्ष लगाते हैं तो उनके पूर्वज कई जन्मों तक स्वर्ग का आनंद लेते हैं। तो आइए हम सब मिलकर इस भागीरथ वन और इस गंगा वन में जो वन विभाग और जिला प्रशासन कासगंज के द्वारा सृजित किया गया है, वृक्षारोपण करें, इसे सुंदरता प्रदान करें, इसको सुरक्षा प्रदान करें, पेड़ लगाएँ, निश्चित रूप से इस धरती के सौंदर्य को बढ़ाएँ।
वृक्ष यदि धरा पर होंगे तभी हम एक बेहतर भविष्य अपनी आने वाली पीढ़ियों को देने में समर्थ होंगे।
पेड़ों के बिना जीवन हो जाएगा अपूर्ण, वृक्षारोपण करके करो प्रकृति को परिपूर्ण। सच ही कहते हैं कि वृक्ष मनुष्यों के सच्चे मित्र होते हैं। इनसे हमें जीवनदायक वस्तुएं भी मिलती हैं, साथ ही साथ प्राणदायक ऑक्सीजन भी मिलती है। इसीलिए इनके संरक्षण की बेहद आवश्यकता होती है। इस तरह के मानव निर्मित वनों के द्वारा ही हम पर्यावरण में संतुलन बनाए हुए हैं, जिससे अनेकों बीमारियों से भी बचा जा सकता है, साथ ही साथ ऑक्सीजन की भी भरपूर मात्रा में प्राप्ति हो सकती है। और इसीलिए वर्तमान समय की ये आवश्यकता और मांग दोनों है कि इसी तरह के मानव निर्मित वनों को और अधिक मात्रा में रोपा जाए, जिससे संतुलन बना रहे प्रकृति में और यूं ही पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए ढेर सारे वनों का निर्माण होता रहे।